नमस्कार। आप घर में दही भल्ला बनाते हैं ना? आप सोचते होंगे कि आपके दही भल्ले उतने सॉफ्ट क्यों नहीं बनते जैसे कि हलवाई के बनते हैं। ऐसा क्या मिलाते हैं? कोई पाउडर मिलाते हैं? नहीं भाई नहीं, वो कुछ ऐसा नहीं मिलाते, केवल उनकी टेक्निक थोड़ी डिफरेंट होती है। तो आज हम बनाएँगे स्टफ दही भल्ला जो कि हलवाई की तरह बनेगा, एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी। तो आइए बनाना शुरू करते हैं स्टफ दही भल्ला।
दही भल्ला बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में 200 ग्राम उड़द की दाल और 50 ग्राम मूंग की दाल डालकर उसमें पानी मिलाएँगे और उसे पाँच से छः घंटे के लिए सोख करके रख देंगे। पाँच से छः घंटे हो चुके हैं। अब हम दाल में से पानी निकाल देंगे, एक छलनी की सहायता से निकालेंगे और इस दाल को ग्राइंडर में डालेंगे और इसमें हरी मिर्च और अदरक डालकर इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। अदरक और हरी मिर्च डालने से इसका स्वाद दुगना हो जाता है। अब हम एक फ़ाइन पेस्ट बनाएंगे। हमारी दाल पिस चुकी है और अब इसे एक बाउल में पलट के इसमें थोड़ा सा खाना सोडा और काली मिर्च डालकर मिलाएंगे। इसको अच्छे से फेंटना है जिससे कि हमारी दाल हल्की हो जाए और उसके वड़े एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बने। अब हम एक गीला कपड़ा लेंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा एक प्लेट के ऊपर फैलाएंगे उस कपड़े को और उसके ऊपर पानी डालकर थोड़ा सा दाल का पेस्ट उसके ऊपर फैलाएंगे और इसके ऊपर किशमिश और बादाम कटे हुए हम इसके अंदर स्टफ़ करेंगे। आप कोई और ड्राई फ्रूट फ्रूट भी ले सकते हैं और एक और चम्मच दाल का पेस्ट लेकर इसे अच्छे से कवर कर देंगे। पूरा कवर करने के बाद हम इसे उठाकर गरम तेल में डाल देंगे। ये वड़े हमें मीडियम टू स्लो फ्लेम पर तलने हैं एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक। हमारे वड़े धीरे धीरे गोल्डन ब्राउन होने लग गए हैं। इसे पलट देंगे। दूसरा वड़ा भी ऐसे ही तल लेंगे और इन वड़ों को पानी में भिगो देंगे। पानी में थोड़ा सा नमक भी डालेंगे जिससे कि हमारा नमक वड़ों के अंदर तक चला जाए और वो फीके ना लगें। वड़े अच्छे से भीग चुके हैं। अब हम इन वड़ों को पानी में से निकाल कर प्लेटिंग करने की तैयारी करेंगे। एक अच्छा सा प्लेटर लेंगे और वड़ों को पानी निचोड़ कर अच्छे से उसका पानी निकालेंगे और प्लेटर में रखेंगे। ऐसे ही दूसरे वड़े का भी पानी निकालेंगे और प्लेटर में लगाएंगे।
अब इन वड़ों के ऊपर हम इसकी दही से इनको पूरे अच्छे से कवर कर देंगे। दही हमें बहुत अच्छी सी डालनी है। दही एकदम गाढ़ी होनी चाहिए, जिससे कि वो पानी और दही अलग ना हो जाए। दही को अच्छे से फैलाते हुए हम पूरे वड़े को कवर कर देंगे। धीरे धीरे फैलाते हुए पूरा वड़ा कवर करना है। दही अच्छे से डालने के बाद हम इसके ऊपर नमक छिड़केंगे, जो कि स्वादानुसार आप डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर हम लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा चाट मसाला भी छिड़केंगे। चाट मसाला डालने से दही वड़े का टेस्ट एकदम बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और अब हरी धनिए की चटनी और इमली से सजाएंगे। ये धनिया और पुदीने की चटनी है, जिसका कि फ्लेवर बहुत ही फ्रेश और अच्छा आता है।
लॉन्ग टैप कर दो लॉक सामने जो करना जल्दी करो।
आप अच्छे से इसको डालिए और इसके ऊपर हम नायलॉन सेव डालकर इसे सजाएंगे और थोड़ा सा हरा धनिया भी डालेंगे। इसके ऊपर हम अनारदाना भी डालकर इसको अच्छे से सजाएंगे और अब हमारा दही बड़ा खाने के लिए एकदम तैयार है।
मैं कर लूँगी थंबनेल के टाइम।
तो आप आनंद उठाइए स्पॉन्जी स्टफ्ड दही भल्लों का थी ना आसान रेसिपी। अपने फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। Take care, bye bye.